Hello friends, welcome to my channel. चलिए हिस्ट्री का आज देखते हैं ग्यारहवां दिन का क्वेश्चन। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। ठीक है, तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। कह रहा है ऋग्वैदिक काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पहला, आर्यों का मूल निवास आल्प्स पर्वत के पूर्वी क्षेत्र के आसपास बताया जाता है जो वर्तमान में यूरेशिया कहलाता है। दूसरा है, मैक्स मुलर के अनुसार आर्यों का निवास स्थान मध्य एशिया माना गया है जो सर्वाधिक मान्य अवधारणा है। तीसरा है, भारत में आर्यों की जानकारी ऋग्वेद से मिलती है। इस वेद में आर्य शब्द का उल्लेख छत्तीस बार हुआ है। आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुचारण था एवं कृषि स्थान गांव था। उपयुक्त में से कितने कथन सत्य हैं? तो ध्यान देना है यहाँ पे उपयुक्त में से सभी चार कथन सही है, ऑप्शन डी हो जाएगा सही। ठीक है, कह रहा है आर्यों का मूल निवास आल्प्स पर्वत के पूर्वी क्षेत्र के आसपास बताया जाता है जो वर्तमान में यूरेशिया कहलाता है। मैक्स मुलर के अनुसार आर्यों का निवास स्थान मध्य एशिया माना गया है जो सर्वाधिक मान्य अवधारणा है। भारत में आर्यों की जानकारी ऋग्वेद से मिलती है। इस वेद में आर्य शब्द का उल्लेख छत्तीस बार हुआ है। आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुचारण था एवं कृषि का स्थान गांव था। आर्य समाज पुरुष प्रधान था। पालतू घोड़े पहली बार ईसा पूर्व छठी सहस्त्राब्दी में काला सागर और यूराल पर्वत के क्षेत्र में प्रयोग में लाए गए। तीन हजार ईसा पूर्व यूराल क्षेत्र में घोड़े की लगभग साठ हजार अस्थियां मिली हैं। ऋग्वैदिक काल के अध्ययन के लिए साहित्यिक तथा पुरातात्विक साक्ष्यों साक्ष्यों का सहारा लिया जाता है। आगे देखते हैं ऋग्वेद में कितने पाठ हैं। तो ऋग्वेद में कितने पाठ हैं? तो आंसर होगा ऑप्शन सी, तीन पाठ हैं। देख सकते हैं साहित्यिक साक्ष्य क्या है इतिहास। आ, आ, तो ऋग्वेद एक संहिता है जिसमें दस मंडल तथा दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं। ऋग्वेद के तीन पार्ट कम है। साकल जिसमें दस सौ सत्रह मंत्र है, वालखिल्य जिसमें ग्यारह मंत्र है, वास्कल जिसमें छप्पन मंत्र है। ठीक है, यहाँ पे तीन पार्ट है। और भी देख सकते हैं पुरातात्विक साक्ष्य देखते हैं, वो बोगाज कोई अभिलेख जो है मितनी अभिलेख भी कहलाता है, इसके बारे में देख लेते हैं। कह चौदह सौ ईस्वी पूर्व के एक लेख में हित्ती राजा सुविलिमा और मितनी राजा मती ऊजा के मध्य हुई संधि के साक्षी के रूप में वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य का उल्लेख किया गया है। इसके अतिरिक्त इनका उल्लेख ऋग्वेद में भी किया गया है। फिर है कसाइट अभिलेख। सोलह सौ ईस्वी पूर्व के इस अभिलेख में यह सूचना मिलती है कि ईरानी आर्यों की एक शाखा भारत आई थी।
है एक सौ तीन है, आर्यों के मूल निवास स्थल के बारे में विद्वानों के विभिन्न मत से मिलान करें। विद्वान और निवास स्थल Bal Gangadhar Tilak, Swami Dayanand Saraswati, Max Muller, William Jones. निवास स्थल इधर है तिब्बत, आर्कटिक प्रदेश, यूरोप और मध्य एशिया। तो ध्यान देना है कि बाल गंगाधर जो है आर्यों के निवास स्थान के बारे में बोले थे कि आर्कटिक प्रदेश का है। स्वामी दयानंद सरस्वती बोले थे तिब्बत का, मैक्स मुलर मध्य एशिया, विलियम जोन्स यूरोप। ये ऑप्शन आपको ऑप्शन सी में दिख रहा है, बी ए और डी सी। ठीक है, यहाँ देख सकते हैं कि आर्यों के मूल निवास स्थल के बारे में विद्वानों के विभिन्न मत है, तो कुछ का यहाँ देख सकते हैं। बाल गंगाधर अभी हमने देखा आर्कटिक आर्कटिक प्रदेश या उत्तरी ध्रुव, स्वामी दयानंद सरस्वती का तिब्बत, और डॉक्टर संपूर्णानंद आल्पस, सॉरी आल्पस नहीं, डॉक्टर संपूर्णानंद ये आल्पस उधर चला जाएगा, आल्पस पर्वत के पूर्व में यूरेशिया के निकट। डॉक्टर अविनाश चंद्र हो जाएगा सप्तसैंधव क्षेत्र, पंडित गंगानाथ झा हो जाएगा ब्रह्म ऋषि देश, डी एस त्रिवेदी हो जाएगा देविका, जिसको बोलते हैं मुल्तान में ये पड़ेगा। फिर है मेयर कीथ ओल्डनबर्ग, ये तीनों जो है पामीर के पठार। विलियम जोन्स ने बताया थे आर आए थे यूरोप से। पी गाइल्स बताया है हंगरी, यूरोप के हंगरी और डेन्यू नदी घाटी। मैक्स मुलर ये थोड़ा उधर मध्य एशिया बैक्टीरिया, ठीक है, मध्य एशिया उधर जाएगा। आगे देखते हैं, बैंडेनिस्टन दक्षिणी रूस, नेहरिंग एवं गार्डन चाइल्ड दक्षिणी रूस, पेंका व हट जर्मनी के मैदानी भाग, एल डी कल्ला कश्मीर व हिमालय क्षेत्र, रोड्स बैक्टीरिया। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में आर्यों की जानकारी ऋग्वेद से मिलती है। ऋग्वेद हिंदी हिंद यूरोपीय भाषाओं का सबसे प्राचीनतम और पवित्र ग्रंथ है। ऋग्वेद के मंत्रों का पाठ करने वाला पुरोहित होत्री कहलाता था। उपयुक्त में से कितने कथन सत्य है? केवल एक, केवल दो, सभी तीन, कोई भी नहीं। तो निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मैं यहाँ पे देख लेना है कि भारत में आर्यों की जानकारी ऋग्वेद से मिलती है, ठीक है। यहाँ पे तीनों कथन सही है, ठीक है, तो सभी तीन ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होना चाहिए। आइए देखते हैं ऋग्वेद में कि भारत के आगमन के क्रम में आर्य मध्य एशिया और ईरान से पहुँचे। भारत में आर्यों की जानकारी ऋग्वेद से मिलती है। ऋग्वेद हिंद यूरोपीय भाषाओं का सबसे प्राचीनतम और पवित्र ग्रंथ है। ऋग्वेद में अग्नि, इंद्र, मित्र, वरुण आदि देवताओं की स्तुतियाँ संग्रहित है, जिनकी रचना विभिन्न गोत्र के ऋषियों और मंत्र श्रेष्ठाओं ने की है। इसमें दस मंडल या भाग है, जिनमें मंडल दो से सात तक प्राचीनतम अंश है। प्रथम और दसम मंडल सबसे अंत में जोड़े गए हैं। ऋग्वेद के मंत्रों का पाठ करने वाला पुरोहित होत्री कहलाता था।
निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? चौथे मंडल के तीन मंत्रों की रचना तीन राजाओं ने की है। फिर है दसवां मंडल सबसे अंत में जोड़ा गया है। ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ ऐतरेय व कौशिकी है। धनुर्वेद को ऋग्वेद का उपवेद कहा जाता है, तो यहाँ पे गलत है, धनुर्वेद को नहीं आयुर्वेद को ऋग्वेद का उपवेद कहा जाता है। अब आगे देखते हैं, चौथे मंडल के तीन मंत्रों की रचना तीन राजाओं ने की है। त्रास दस्यु, अजीमगढ़ तथा पुरमीढ़। नौवां मंडल सोम को समर्पित है, अतः इसे सोम मंडल कहा गया है। दसवां मंडल सबसे अंत में जोड़ा गया है, अतः इसी के एक भाग पुरुष सूक्त में चतुर्थ वर्ण व्यवस्था की स्थापना की सूचना मिलती है। इसी मंडल में देवी सूक्त का उल्लेख है, जिसमें वाक शक्ति की उपासना की गई है। ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ ऐतरेय व कौशिकी हैं। आयुर्वेद को ऋग्वेद का उपवेद कहा जाता है। ऋग्वेद की सर्वाधिक पवित्र नदी सरस्वती थी, इसे नदीतमा कहा गया है। ऋग्वेद में यमुना का उल्लेख तीन बार एवं गंगा का उल्लेख एक बार दसवें मंडल में मिलता है। अस्तोमा सदगमय वाक्य ऋग्वेद से लिया गया है। आगे देखते हैं, कितने युग्म सही सुमेलित है? प्राचीन नाम और आधुनिक नाम। तो वितस्ता है, विपाशा है, परुष्णी है और अस्किनी है। वितस्ता को झेलम कहा जाता, ठीक है, आधुनिक नाम। विपाशा को ब्यास कहा जाता है, परुष्णी को रावी कहा जाता है, अस्किनी को चिनाब कहा जाता है। इस प्रकार सभी चार युग्म सही होगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। उत्तर डी ऋग्वैदिक नदियां यहाँ पे देख सकते हैं। वितस्ता को झेलम कहा जाता है, विपाशा को ब्यास, परुष्णी को रावी, दृशद्वती या दृशद्वती को घघर या चौतांग नदी, कुर्भ को कुरम, कुभा को काबुल, सदानीरा को गंडक, अस्किनी को चिनाब, सतुद्री को सतलज, गोमल को गोमती कहा जाता है। आगे देख सकते हैं, मरुद वृधा, कमरू बर्मन, सिंधु का सिंध, सरस्वती का घघर, सुसोमा का सोहन, सुवास्तु का स्वात। यहाँ सामवेद का उपवेद क्या कहलाता है? आयुर्वेद, धनुर्वेद, गंधर्ववेद, शिल्पवेद। तो सामवेद का उपवेद है सामवेद, सामवेद का उपवेद होगा गंधर्ववेद, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे है सामवेद, साम का तात्पर्य गान से है। सामवेद से ही सर्वप्रथम सात स्वरों सा रे गा मा पा धा नी सा की जानकारी प्राप्त होती है, इसीलिए इसे भारतीय संगीत का जनक माना जाता है। सामवेद के मंत्र सूर्य देवता को समर्पित हैं। पुराणों में सामवेद की सहस्त्र शाखाओं का उल्लेख है। सामवेद व अथर्ववेद के कोई अरण्यक नहीं है। सामवेद का ऋत्विक उद्गाता कहलाता था।
फिर है जिसका कार्य ऋचाओं का सस्वर गान करना था। सामवेद का उपवेद गंधर्ववेद कहलाता है। सामवेद के प्रमुख उपनिषद छंदोग्य तथा जैमिनीय हैं तथा मुख्य ब्राह्मण ग्रंथ पंचविश है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, उसका ऋग्वेद का उपवेद आयुर्वेद, यजुर्वेद का धन धनुर्वेद, सामवेद का गंधर्ववेद और अथर्ववेद का शिल्पवेद। और ऋग्वेद का जो यहाँ पे आयुर्वेद का प्रवर्तक है प्रजापति, धनुर्वेद का विश्वामित्र, गंधर्ववेद का नारद और शिल्पवेद का विश्वकर्मा। आगे देखते हैं यजुर्वेद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें यज्ञ व बलि संबंधी मंत्रों का वर्णन है। यजुर्वेद गद्य व पद्य दोनों में लिखा गया है। यजुर्वेद में हाथियों के पालन को उल्लेख है। यजुर्वेद के तीन प्रधान रूप हैं। तो ध्यान देना है कि ये तीनों कथन तो सही है, लेकिन यजुर्वेद के शायद हाँ शायद नहीं दो ही प्रधान रूप है। इस प्रकार से केवल तीन सही हो जाएगा। ठीक है, यजुर्वेद के बारे में देख सकते हैं। यजुर्वेद का अर्थ यज्ञ से है। इसमें यज्ञ की विधियों का प्रतिपादन किया गया है। इसमें यज्ञ व बलि संबंधी मंत्रों का वर्णन है। यजुर्वेद गद्य व पद्य दोनों में लिखा गया है। यजुर्वेद का ऋत्विक अथर्वीय कहलाता था, जिसका कार्य इस वेद के मौलिक गद्य भाग को पढ़ना तथा यज्ञ संबंधी कार्य करना था। धनुर्वेद को यजुर्वेद का उपवेद कहा जाता है। यजुर्वेद में सर्वप्रथम राजसूय एवं वाजपेयी यज्ञ का उल्लेख मिलता है। यजुर्वेद में हाथियों के पालन को उल्लेख है। ऋग्वेद, सामवेद तथा यजुर्वेद को वेदनई के नाम से जाना जाता है। ध्यान देना, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद को वेदनई के नाम से जाना जाता है। अब यहाँ पे है यजुर्वेद के दो प्रधान रूप है, क्वेश्चन यहीं से था। ठीक है, पहला है कृष्ण यजुर्वेद, इसकी चार शाखाएं हैं, काठक, कपिष्टल, मैत्री, तैत्तिरीय संहिता। दूसरा है शुक्ल यजुर्वेद, इसे बाजन सेई संहिता भी कहते हैं, सॉरी बाज बाजसनेई संहिता भी कहते हैं। अथर्ववेद के मंत्रों को उच्चारण करने वाले पुरोहित को क्या कहा जाता था? उद्गाता, होत्री, ब्रह्म, अथर्वयु। तो अथर्ववेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले पुरोहित को ब्रह्म कहा जाता था। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं अथर्ववेद। अथर्ववेद को ब्रह्मवेद या श्रेष्ठ वेद कहा जाता है। अथर्वा ऋषि के नाम पर इस वेद का नाम अथर्ववेद पड़ा है। अथर्ववेद का ब्राह्मण ग्रंथ गोपथ है। इसमें याज्ञिक अनुष्ठानों का वर्णन नहीं है। अथर्ववेद में बीस अध्याय, सात सौ इकतीस सूक्त एवं छह हजार मंत्र है। इसमें वशीकरण, जादू टोना, भूत प्रेतों एवं औषधियों से संबंधित मंत्रों का वर्णन है। अथर्ववेद में कुरु के राजा परीक्षित का उल्लेख है, जिन्हें मृत्यु लोक का देवता बताया गया है। अथर्ववेद का उपवेद शिल्पवेद कहलाता है। आगे देखते हैं, काशी का प्राचीनतम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। अथर्ववेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले पुरोहित को ब्रह्म कहा जाता था। अथर्ववेद में सभा व सभापति समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण ग्रंथ गोपथ ही है। इनके उपनिषदों में मुंडकोपनिषद, प्रश्नोपनिषद तथा मांडुक्योपनिषद मुख्य हैं।
यम तथा नचिकेता का संवाद किस उपनिषद में वर्णित है? छांदोग्य उपनिषद, कठोपनिषद, बृहद आरण्यक उपनिषद, मुंडकोपनिषद। तो यम तथा नचिकेता का संवाद संवाद जो है ऑप्शन बी हो जाएगा, कठोपनिषद में है। ठीक है। करा यह भारतीय दार्शनिक विचारों का प्राचीनतम संग्रह है। इनमें शुद्धतम ज्ञान पक्ष पर बल दिया गया है। उपनिषदों को भारतीय दर्शन का स्रोत अथवा पिता माना जाता है। उपनिषदों की कुल संख्या एक सौ आठ है। ये वेदों से संबंधित है। सामवेद से संबंधित छांदोग्य उपनिषद में त्वमसि का प्रथम उल्लेख है। बृहद आरण्यको उपनिषद में अश्वमेध यज्ञ की विवेचना की गई है। कठोपनिषद में यम तथा नचिकेता का संवाद वर्णित है। यमराज ने नचिकेता को आध्यात्म तत्व की शिक्षा दी। भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद में उल्लिखित है। राजा की उत्पत्ति सिद्धांत का वर्णन सर्वप्रथम ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है। करारे लोग जहाँ प्रथमतः बसे वह संपूर्ण प्रदेश सप्त सिंधु यानी सात नदियों का देश के नाम से प्रसिद्ध हुआ है। इसमें अफगानिस्तान का भाग भी सम्मिलित था। करा ईशोपनिषद में याज्ञवल्क्य और श्वेत केतु संवाद है। मुंडकोपनिषद में शिक्षा के विषयों में वेदांगों को भी शामिल किया गया है। तो इस प्रकार से आज हमने दस क्वेश्चन देख लिया। ठीक है, तो अगले दिन मिलते हैं ज्योग्राफी के क्वेश्चन के साथ। तब तक हमारे चैनल को देखते रहें, वीडियो को शेयर कमेंट करते रहें। धन्यवाद।